हाई एवरिवन मुगल मिनियेचर स्कूल का नेक्स्ट पेंटिंग है कबीर और रायदास सबसे पहले इसके फाइव पॉइंट्स ये भी बहुत इजी पेंटिंग है पिक्चर देखते ही आपको समझ आ जाएगा बहुत जादा इसमें डिस्क्रिप्शन वाला पार्ट है नहीं तो जल्दी से समझते हैं आर्टिस्ट है उस्ताद फकिर उल्ला खां मीडियम है वाटर कलर अन पेपर टेकनीक टेंपरा टाइम पीरिएट 1640 एडी और या फिर आप शाजहां स्टाइम लिख सकते हैं और कर्टिसी है इसका नैशनल म्यूजियम न्यू डेली तो जल्दी से सबजेक्ट मेटर की क्या टॉपिक है इस पेंटिंग का जैसे हमने नाम से पढ़ा है कबीर एंड रायदास तो इसमें संथ कबीर और रायदास को एक डुमेस्टिक इन्वाइरमेंट में मेडिटेटिंग मूड में दिखाया गया है अब कहते हैं कि दाराशिकों के मन में नाहिंदू सेंट्स को लेके बहुत रिगार्ट था इसके कहने पर ही शाज जहां के चीफ पेंटर उस्ताद फक्रुला खां जो कि एक प्रसिद पोर्टरिट पेंटर थे उनके द्वारा ये पेंटिंग बनाई गई थी तो काफी फेमस पेंटिंग है इसके उपर बोर्ड में भी बहुत बार क्वेस्टन आ जाता है जो मैं आपसे एंड में डिसकस करूँगे कि किस-किस तरहां के क्वेस्टन इससे रेलेटेड आते हैं सो इससे पहले समझते हैं डिस्क्रिप्शन को या कॉम्पोजिशनल अरेंजमेंट को सो फर्स्ट पॉइंट जो हम डिस्क्रिप्शन में लिख के जाएंगे वो है कि ये एक होरिजॉन्टल पेंटिंग है जो देखने में आपको दिख रही है दूसरा इसमें सेंट्स को टिपिकल विलेज सेटिंग में बैठे बनाया गया है कबीर को देखें तो अपने करगे पर बुनाई करते हुए दिखाया है मतलब ही शोन वीविंग ऑन हिस लूम और उनके पीछे ही संत रायदास को इनके पीछे बैठे दिखाया है जिनोंने हाथ में बीड्स की माला मोतियों की माला एक पकड़ी हुई है दोनों को कुछ लगता है देखने से कि मेडिटेटिंग मूड में है या फिर किसी बहुत डीब डिसकॉशन में खोए हुए है ऐसे मगन दिखाया गया है इनको आप पीछे का इन्वाइर्मेंट देखें देखें में तो दो ही फिगर्स है ये दोनों इन दोनों का पुजीशन हमने समझ ली कि किस तरह से बैठे हैं क्या है अब जैसे राइदास के पीछे नीचे आप देखें तो एक कारपट टाइप उन्होंने नीचे बिछाया हुआ है बैकगराउंड में सिंपल विलेच सीन है पीसफुल सा हट दिखाए गई है और दोनों के चेहरे अगर आप देखें न तो जैसे संतों जैसे एक नूर है एक डिवाइन पीस है इनके चेहरों पे तो वो एक्सप्रेशन भी एक बड़ा इंपोर्टन पॉइंट है जिसको में आपको लिख के जाना है अब बॉडर बनाया गया है पूरी पेंटिंग को दिया गया है जो कि ब्राउन ब्लैक गोल्डन कलर में है और वैसे अगर आप ओवरॉल देखे न तो पूरी पेंटिंग येलो और ब्राउन का ही मिक्शर है बीच में वाइट शेड भी लगाया गया है और अगर हम हट की तरफ देखें तो हमें लगता है कि परस्पेक्टिव की कुछ छलक हमें वहां से मिलती है तो ये एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन है हमारा इस पेंटिंग का पीछे ग्री भी दिखाए गई है थोड़ी सी और हट में आप देखें लाइन और हलका सा ब्लैक कलर दर्वाजे को जो दिखाया गया है जिसके तुरू वो भी हमें दिखता है नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टन पॉइंट है इसमें human life value इस पेंटिंग का ये बहुत important पॉइंट है क्योंकि इस पे बेस्ट हमें कई questions आते हैं अब first point क्या है human life value हमें क्या शिक्षा इस और तीसरा हम कहे सकते हैं कि अध्यात्मिक प्राप्ति और ग्यान अब यह हुआ इसका human life value तो जैसे मैंने कहा था starting में कि मैं आप से वो भी discuss करूँगी कि किस तरह के question इसमें से आ सकते हैं so first question पूछ सकते हैं do you receive any spiritual message from the famous mughal miniature painting कबीर और राइदस और which human life value are expressed in this painting तो उसमें से आप ये लिखके जा सकते हैं जैसे एक काम करते हुए और साथ में meditating mood तो उसका एक ये भी मतलब होता है कि जैसे हमने सुना है और पढ़ा भी है कि work is worship तो उस basis पे भी आप अपने answer को लिखके जा सकते हैं और बाकी जो human life value मैंने यहां पर discuss की हैं आप से वो भी आप लिख सकते हैं और second जो normally question पूछा जाता है वो इस तरह से होता है कि identify any relevant painting included in your course comprising of the following features and explain them in that painting accordingly मतलब यह जो नीचे line अब दी गई है तो वो किस painting से related है और आप यह पढ़के किस painting या कौन सी painting आपके दिमाग में आती है उसके बारे में लिखके जाएं तो वो है the Mughal school of miniature painting was secular in which Hindu gods, goddesses and saints were also depicted अब यह अगर statement आपको paper में आई है तो इसमें आप या तो कृष्णा लिफ्टिंग माउंट को वर्धन भी लिखके जा सकते है और दूसरी painting कबीर और राइदास भी लिखके जा सकते है इन दोनों में से कोई एक painting mention की जा सकती है paper में So this is all about कबीर और राइदास Thank you